तो चलिए आज हम parwal की एक बहुत ही मज़ेदार, देखने में बहुत सुंदर और खाने में बहुत टेस्टी एक रेसिपी शेयर करते हैं। तो इसके लिए हमने क्या किया, इसमें कुछ parwal ले लिया है। तो सबसे पहले हम इसका जो ऊपर का जो छिलका है इसे हम हटा लेंगे। तो आपको पूरा छिलका इसका नहीं हटाना है, ये ऊपर का जो हल्का पतला छिलका आता है होता है ना, उसी को आपको हटाना है। तो चाकू की मदद से आप आराम से इसे हटा सकते हैं। तो इस तरह से हटाने के बाद इसका दोनों साइड में थोड़ा इसे काट के निकाल देंगे। तो बाकी के जो parwal है इसे भी हम इस तरह से छील लेते हैं, इसका हल्का ऊपर का छिलका। तो ये जो रेसिपी है ना, ये बहुत यूनिक है क्योंकि इसका जो कटिंग है, कटिंग स्किल में ही सारा मतलब खेल है। तो आपको इस तरह से तिरछा तिरछा कट लगाना है। तो मैं आपको दिखा रही हूँ, आप चाकू से भी लगा सकते हैं, लेकिन मुझे ना इससे बहुत सुविधा होती है। मैं, मेरा आदत है मतलब इससे, इसीलिए मैं बोटी से कर रही हूँ। तो आपको ना इस तरह से साइड से कट लगाना है। आप कटिंग देख लीजिए, तब आपकी रेसिपी बहुत अच्छी बनेगी। ये देखिए, इस तरह से आपको पतला पतला करके कट लगाना है। ठीक उसी तरह से इसका जो उल्टा साइड है, इस इस साइड में हो गया, अब इसका उल्टा साइड में भी ठीक उसी तरह से कट लगाना है। और लेकिन इसके बीच में ना थोड़ा जगह आपको छोड़ना है, नहीं तो क्या होगा, अगर आप पूरा कट लगा दोगे तो ये टुकड़ों में बढ़ जाएगी। जैसे पत्ते होते हैं ना, पत्ते में जैसे बीच में एक डंठल होती है, थोड़ा इस तरह से थोड़ा जगह आपको छोड़ना है। तो ये देखिए, ये देखिए, ये तैयार है। बीच में थोड़ी सी जगह है, दोनों तरफ से हमने कट लगा लिया है। तो इसी तरह से जो बाकी का है इसे भी हम तैयार कर लेंगे। तो इसे अभी हम नमक हल्दी मिला के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बहुत कम चीज़ों से बनती है और इसका टेस्ट गजब का है। ऐसे हमने, हम सबने Potol के Fry मैंने तो बहुत बार खाई है, लेकिन इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही अलग है। अभी क्यों है कैसे है नहीं पता, लेकिन मुझे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगी। नॉर्मल जो Potol के Fry वगैरह होते हैं उससे बहुत अलग है। तो इस तरह से नमक हल्दी मिलाने के बाद आप तेल को गरम कर लें और तेल में इसे छोड़ दें। इसमें ना कुछ टिप्स एंड ट्रिक है। तो आप जैसे कि आप देख रहे हो, अभी ये शेप लाने के लिए हमें कुछ मतलब ट्रिक को फॉलो करना है, तो ये आपको आगे वीडियो में पता चलेगी। तो सबसे पहले हम तेल में छोड़ के इसे हम कुछ नहीं करेंगे, थोड़ी देर के लिए इसे इस तरह से रहने देंगे, कम से कम 20 से 30 सेकंड्स के लिए। उसके बाद हम इसे पलट लेंगे। तो ये हल्का सॉफ्ट हो जाती है जब हम इसे तेल में देते हैं, तो ये हल्का सॉफ्ट होती है थोड़ी देर बाद। तो अभी हम इसे एक तरफ से पलट लेते हैं।
तो अभी ये हल्का सॉफ्ट हो गई है। तो अभी ना इसे आपको इस तरह से दबाना है। तो आपको इसे तब तक दबाते रहना है जब तक आपको अपने मन मुताबिक इसका जो शेप है वो ना मिल जाए। तो ये देखिए, हम इसे हल्के हाथों से दबाइएगा। तो दबाने के बाद फिर हम इसे पलटेंगे, इधर उधर पलट पलट के फिर हम इसे धीरे धीरे दबाएंगे। तो जैसे जैसे ये सॉफ्ट होते जाएगी ना तो इसका जो शेप है वो आती जाएगी और ये अंदर तक अच्छी तरह से फ्राई भी होगी। तो ये देखिए, तो अभी हम इसे इस तरह से थोड़ी देर के लिए अभी फ्राई कर लेते हैं, फिर हम इसे पलट लेंगे। तो अभी हम इसे फ्राई करने के बाद एक बार पलट लेते हैं फिर से। तो देखिए ये अभी शेप में आने लगी है, इसका शेप बहुत ही सुंदर आता है। ये देखिए एकदम पत्ते की तरह, बहुत कुछ फूल की तरह बहुत अच्छा लगता है। मतलब आप अगर मेहमान वगैरह आ गए और उनके थाली में साइड में अगर आप चावल के साथ रख देंगे ना तो वो आपको ज़रूर एक बार पूछेंगे कि ये आपने कैसे बनाया। शायद आपने बहुत ज़्यादा मेहनत किया होगा इसे बनाने में, लेकिन इसमें कोई ऐसा मेहनत तो है नहीं, बहुत ही सिंपल तरीके से बनता है। और जिसे parwal पसंद भी नहीं है ना वो भी बहुत पसंद करेंगे क्योंकि इसका टेस्ट ही है ऐसा। ये देखिए, तो हम इसे पलट देंगे। पलटते पलटते इसी तरह से पलट पलट करते करते हम इसे फ्राई कर लेंगे। और जब तक आपको मतलब अच्छा शेप ना आए आप धीरे धीरे दबा के इस शेप में ला लीजिएगा। बहुत ही सिंपल है रेसिपी और इसका टेस्ट मैं बार बार बता रही हूँ, आप एक बार बनाइएगा। इसके बाद मुझे आके कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा कि आपकी वाली कैसी बनी। तो अभी हम इसे निकाल लेते हैं। तो ये देखिए ये कितना अच्छी लग रही है। और अभी मुझे ये भी बताइएगा कि आप लोगों ने कभी इस तरह से ट्राई किया भी है या नहीं। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय।